बीजेपी नेता रमेश बिधूड़ी इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सर, जिस तरीके से गिरफ्तारी Manish sisodia की हुई है, सवाल उठाया जा रहा है आम आदमी पार्टी की तरफ से, कहा गया है पॉलिटिकल वेंडेटा है।
देखो, पॉलिटिकल वेंडेटा होता तो उसका जवाब आज तक क्यों नहीं दिया इन्होंने? वो एक्साइज मिनिस्टर थे, एक्साइज मिनिस्टर कभी नहीं बोला दो रुपए से बारह रुपए कमीशन मैंने कैसे किया माफियाओं का, दो रुपए से बारह रुपए कभी पॉसिबिलिटी है क्या? और जो स्टिंग आए, स्टिंगों में खुद लोगों ने कहा कि आधा पैसा अवैध रूप से इन्होंने हमसे वापस लिया है। वो स्टिंग तो बीजेपी ने नहीं किए थे, वो स्टिंग आए थे, इन्हीं के लोगों ने स्टिंग किए हैं, वही स्टिंग सामने आए थे। तो इसीलिए एक्साइज मिनिस्टर होते हुए बीजेपी का अगर कोई भी किसी प्रकार का वेंडेटा होता तो भारतीय जनता पार्टी का क्या लेना देना। जो एजेंसियां हैं, सीबीआई है, ईडी है, ये एजेंसियां को फ्रीडम दी गई है मोदी साहब के द्वारा। 2014 में मोदी जी ने कहा था मेरी सरकार जीरो टॉलरेंस फॉर करप्शन रहेगी। टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला, कोल घोटाला, आदर्श सोसाइटी घोटाला, इनसे ही तो देश त्रस्त था। इस करप्शन के खिलाफ ही तो केजरीवाल दुनिया पर आरोप लगाते थे। एक सूची जारी किया करते थे केजरीवाल साहब, 50 लोगों की सूची भ्रष्टाचारियों की, 20 लोगों की सूची भ्रष्टाचारियों की। अब वो बाद में सबसे माफी मांग ली। तो जो भ्रष्टाचारियों की सूची जारी कर रहे थे वो भ्रष्टाचार के आकंठ में डूब गए हैं और फिर कह रहे हैं भाजपा। तो एक नरेटर, नरेटर, एक नरेशन इस प्रकार के बनाने का प्रयास कर रहे हैं लोग कि इस विषय से भटकाकर चाचा जी बच्चे ध्यान रखना मेरी मम्मी का। अरे सरदार भगत सिंह की अगर तुम औलादे हो, सरदार भगत सिंह ने तो नहीं कहा, वो तो मौत की फांसी पे फंदे थे, कभी नहीं कहा मेरे माँ बाप का मेरे भाई बहन का ख्याल रखना। आप तो गिड़गिड़ा रहे हो केजरीवाल साहब आपकी वजह से जेल जा रहा हूं, मेरी बीवी का ख्याल रखना। केजरीवाल साहब भी कहते हैं हाँ हाँ चिंता मत करो मैं ख्याल रखूंगा, क्योंकि केजरीवाल साहब ख्याल नहीं रखेंगे तो सिसोदिया साहब कहेंगे कि जो स्क्रिप्ट केजरीवाल साहब आपने लिख के दी थी मैंने तो वो किया था जी। तो इसलिए ना वो डिप्टी सीएम से हटाए जाएंगे और उनकी बीवी का भी ख्याल केजरीवाल साहब अपनी बीवी को साथ ले जाकर करते रहेंगे।
सवाल केजरीवाल ने ये कहा है कि सीबीआई के अधिकारी तो गिरफ्तार नहीं करना चाहते थे, उनको जानकारी मिली है कि उनके ऊपर पॉलिटिकल दबाव था।
केजरीवाल साहब के पास कहां से जानकारी आ जाती है? संवैधानिक पद पर बैठे हुए कोई व्यक्ति अगर असंवैधानिक रूप से जानकारी लेता है तो ये भी क्राइम है। केजरीवाल साहब से मीडिया को पूछना चाहिए किस सोर्स से तुम्हें जानकारी मिलती है। ये पहले से पहले कह देते हैं हम गिरफ्तार होंगे, वो इसलिए कह देते हैं गिरफ्तार को तो ये मान लिया कि चोर अगर चोरी करता हुआ पकड़ा जाए, सीसीटीवी कैमरे पर फोटो आ जाए, पुलिस अगर एफआईआर दर्ज कर दे, वो नंबर वन एक्यूज थे सिसोदिया साहब, इनको मालूम है वो गिरफ्तार होंगे ही होंगे। एफआईआर में किसी का नाम आ जाए तो आम नागरिक बेचारा एंट्रीम बेल के लिए जाता है, फरारी काटता है। अभी डिप्टी सीएम कैसे फरारी काटता देखो जी, तो मालूम है गिरफ्तार तो होना ही होना है। तो ये जो चार महीने से नैरेटिव शो कर रहे थे बार बार कि सिसोदिया को गिरफ्तार करेंगे, सिसोदिया को मालूम है एफआईआर में नाम तो गिरफ्तार होगा, एफआईआर में नाम वैसे ही नहीं आता किसी का जी।
अरविंद केजरीवाल चीफ मिनिस्टर हैं, के चीफ मिनिस्टर रहते हुए इस तरीके के काम हुए, शराब नीति ये घोटाला हुआ है, आप उसको लेकर के क्या मांग करेंगे?
देखो, केजरीवाल साहब के अंदर नैतिकता है, नैतिकता तो है नहीं वैसे, उन्होंने कहा था मैं जो भी डिसीजन लूंगा, मोहल्लों में जाऊंगा, पंचायत करूंगा, मोहल्लों की ओपिनियन लूंगा। ये शराब के जब ठेके खुले, करोड़ों रुपए घोटाले को लेकर माता बहनें शोर मचा रही, चिल्ला रही, हमारी गली में ठेके ना खुले, हमारी गली, किसी की सुनी केजरीवाल साहब ने? तो केजरीवाल साहब सत्येंद्र जैन जेल में हैं, तो जिस आदमी ने अपना ईमान और नैतिकता बेच दी हो, उससे ये एक्सपेक्ट करना कतई नहीं हो सकता कि वो आदमी डिप्टी सीएम के पद से इनको रिजाइन लेगा, क्योंकि स्क्रिप्ट तो केजरीवाल साहब ने लिखी है, उनकी बीवी बच्चों का ख्याल रखने का वायदा किया है, जैसे सत्येंद्र जैन का ख्याल किया है। अब केजरीवाल की लिखी स्क्रिप्ट को अगर सिसोदिया जी कह दें कि मुझे तो जो मुख्यमंत्री ने डायरेक्शन दी थी, he was the, he is the head of the government, मैंने तो वो किया है, तो मालूम है केजरीवाल साहब लपेटे में आ जाएंगे। तो केजरीवाल साहब उनके बच्चों की भी चिंता करेंगे और डिप्टी सीएम पद से भी नहीं हटाएंगे।
क्या मांग करते हैं बीजेपी के तौर पर?
नैतिकता अगर है देश के लोकतंत्र में, दुनिया एग्जाम्पल देती है भारत के लोकतंत्र को कि दुनिया में सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत में ईमानदारी के साथ में सरकारों के खिलाफ मैंडेट आता है, रिजाइन छोड़कर चले जाता है। अमेरिका जैसे देश में वो मच गया था राष्ट्रपति के चुनाव में, लेकिन केजरीवाल साहब इस कंट्री को भी बदनाम करना चाहते हैं, लोकतंत्र में धज्जियां उड़ाना चाहते हैं। अगर नैतिकता उनके है केजरीवाल के अंदर, तो सिसोदिया को माफी, सिसोदिया को रिजाइन करना चाहिए, इनको उससे रिजाइन मांगना चाहिए केजरीवाल साहब को, और नहीं मांगेंगे तो भारतीय जनता पार्टी पुरजोर इस बात की मांग करेगी और केजरीवाल से इस बात के लिए डिमांड की कि केजरीवाल साहब चोर उचक्के अगर वो डिप्टी सीएम रहेंगे तो दिल्ली में आप घूम नहीं सकते। हम हर जगह केजरीवाल का घेराव करेंगे, हर जगह केजरीवाल को घेरने की कोशिश करेंगे। देखते हैं केजरीवाल दिल्ली में कैसे निकलता है। दिल्ली के दो करोड़ लोगों को किसी भी सूरत में हम यहाँ पर अब और अपमानित नहीं होने देना चाहेंगे।